परिचय क्या कोई मुझे बता सकता है कि सीमाएं क्या होती हैं? सीमाओ का अर्थ है किसी मान की और अग्रेसर होना? बहुत अच्छे! और सीमाओं से हम कौन सी अवधारणा की उप्युक्ती कर सकते हैं? परिवर्तन की दर? बिल्कुल सही! क्या आपको पता है कि अवकलज एक ऐसा शब्द है जिसका प्रियोग हम परिवर्तन की दर के लिए करते हैं? आज हम सीमाओं और अवकलजों के बारे में जानेंगे! आईए इसे समझें! उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे! विभिन फलनों के बाएंपक्ष की सीमा और दाएंपक्ष की सीमा ग्याद करना! एक फलन का अवकलज ग्याद करना! विशलेशन करना की एक फलन कितनी तेजी से बदल रहा है! अवकलजों का सह जानू भोत बोध! मानले की एक कण एक सरल रेखा की अनुदिश गती कर रहा है और फलन S बराबर F of T समय T पर गती मानकण की स्थिति का वरणन करता है भौतिकी में इस तरहें का फलन S बराबर F of T गती कहलाता है मानले की कण समय T और T प्लस डेल्टा T में क्रमशह बिन्दूओं P और Q से गुजरता है यदि S प्लस डेल्टा S एक निश्चित बिन्दू O से संबंध दूरियां हो तो समय अंतराल डेल्टा T के दौरान कण का उसत वेग है डेल्टा S बटे डेल्टा T बराबर है F of T प्लस डेल्टा T माइनस F of T पूरे का बटे डेल्टा T तै की गई दूरी लगा समय नीचे दूरी बनाम समय का ग्राफ दिया है सीमाएं सीमा का अर्थ होता है अग्रसर होना आईए इस फलन को एक उधारन के रूप में देखें एकस स्क्वेर माइनस एक बटे एकस माइनस एक और आईए इसे एकस बराबर एक के लिए हल करें एक स्क्वेर माइनस एक बटे एक माइनस एक बराबर एक माइनस एक बटे एक माइनस एक बराबर शूने बटे शूने अब 0 बटे 0 एक मुश्किल है हमें 0 बटे 0 का मान नहीं पता है इसलिए हमें इसका उत्तर ग्यात करने के लिए एक दूसरे तरीके की जरूरत है अतहे x बराबर 1 के लिए हल करने का प्रयास करने की बजाए आईए इसके और निकट पहुंचने का प्रयास करें x बराबर 0.5 के लिए फलन का मान 1.5 0000 है x बराबर 0.9 के लिए फलन का मान 1.9 0000 है x बराबर 0.99 के लिए फलन का मान 1.99 0000 है एक्स बराबर 0.999 के लिए फलन का मान 1.999 शुने शुने है अब हम देख सकते हैं कि जैसे जैसे एक्स एक के निकट आता जाता है, एक्स स्क्वेर माइनस एक बटे एक्स माइनस एक दो के निकट पहुंचता जाता है. यहां एक रोचक स्थिती उत्पन होती है. जब एक्स बराबर 1 हमें उत्तर ग्यात नहीं होता, यह अनिश्चित है, लेकिन हम देखते हैं कि यह दो के निकट पहुंचता जाता है. अतह है, इसे दो उत्तर देने की बजाए हम कह सकते हैं, एक्स स्क्वेर माइनस एक बटे एक्स माइनस एक की सीमा जैसे जैसे एक तक पहुंचती है, यह दो के निकट होता जाता है. और इसे प्रतीकों में हम इस प्रकार लिखते हैं x2-1 बटे x-1 की सीमा 2 है जब x1 की ओर अग्रसर होता है इस प्रकार हम x बराबर 1 पर मान नहीं बता सकते लेकिन हम कह सकते हैं कि हम जैसे जैसे 1 की ओर बढ़ते हैं सीमा 2 की ओर पहुँचती जाती है सीमाएं दोनों पक्षों की जाच करें यह ठीक वैसा ही है जैसे आप किसी रास्ते पर दौड रहे हैं और अचानक आपको रास्ता तूटा हुआ मिले आईए दूसरी तरफ से प्रयास करें x बराबर 1.5 के लिए फलन का मान 2.5 0000 है x बराबर 1.1 के लिए फलन का मान 2.1 0000 है x बराबर 1.01 के लिए फलन का मान 2.01 0000 है x बराबर 1.001 के लिए फलन का मान 2.001 0000 है x बराबर 1.00001 के लिए फलन का मान 2.00001 है यहां भी 2 की प्रमुक्ता है इसलिए यह ठीक है विभिन पक्षों से जब यह अलग-अलग हो क्या होगा यदि हमारे पास एक ऐसा फलन f of x है जिसमें इस तरह का ब्रेक है यह एक ऐसा फलन है जहां सीमा a पर नहीं होती है आप नहीं कह सकते हैं कि यह क्या है क्योंकि यहां दो स्पर्धी उत्तर है 3.8 बाइं ओर से और 1.3 दाइं ओर से लेकिन आप एक पक्ष की सीमाओं को परिभाशित करने के लिए विशेश चिन्धों माइनस या प्लस जैसे की प्रदर्शित है का प्रयोग कर सकते हैं बाइं पक्ष माइनस की सीमा 3.8 है दाइं पक्ष प्लस की सीमा 1.3 है और साधारण सीमा नहीं होती है क्या आप जानते हैं? क्या सीमाएं केवल मुश्किल फलन के लिए हैं? उत्तर है? नहीं सीमाओं का प्रयोग उन फलनों के लिए भी किया जा सकता है जिनके मान आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं कोई भी यह नहीं कह सकता कि वे केवल मुश्किल सीमाओं के लिए ही है उदाहरण के लिए x बटे 2, 5 है जब x 10 की और अग्रसर होता है हम अच्छी तरह से जानते हैं कि 10 बटे 2, बराबर 5 लेकिन फिर भी सीमाओं का प्रयोग किया जा सकता है उदाहरण फलन पर विचार करें f of x बराबर x square प्लस 5 x बराबर 2 पर इस फलन की सीमा ग्याद करें हल आईए 2 के अधिक निकट x के लिए फलन f of x के मान की गणना करें x बराबर 1.9 के लिए f of x का मान 8.61 है x बराबर 1.95 के लिए f of x का मान 8.802 है x बराबर 1.99 के लिए f of x का मान 8.96 है x बराबर 1.995 के लिए f of x का मान 8.98.00 है x बराबर 2.01 के लिए f of x का मान 9.004 है x बराबर 2.01 के लिए f of x का मान 8.98.00 से अधिक और 9.004 से कम होना चाहिए आता है जब x बाइं और से पहुँचता है f of x का मान 9.00 हो जाता है f of x का मान 9.00 हो जाता है जैसा की नीचे प्रदर्शित है f of x का मान 9.00 है जब x 2 प्लस की और अग्रसर होता है यह गणना भी की जा सकती है कि x बराबर 2.00 पर f of x का मान 9.00 के बराबर है f of x का मान 9.00 है जब x 2 की और अग्रसर होता है उदारण दिया फलन है y बराबर माइनस एक यदि x 0 से कम है बराबर 0 यदि s 0 के बराबर है बराबर 1 यदि x 0 से अधिक है y of x की गणना करें जब x 0 की और अग्रसर होता है हल माइनस एक के बाएंपक्ष की सीमा माइनस एक है जब x 0 की और अग्रसर हो प्लस एक की दाएंपक्ष की सीमा एक है जब x 0 की और अग्रसर हो x बराबर 0 पर फलन की कोई सीमा नहीं है सीमाएं सीमाओं का बीज गणित प्रमे एक मानले की फलन F और G इस प्रकार हैं कि X बराबर A पर दोनों फलनों के मान अस्तित्व में हैं तो निमलिखित परिणामों को इस प्रकार लिखा जा सकता है दो फलनों के योगफल की सीमा फलनों की सीमाओं का योगफल होती है F of X प्लस G of X की सीमा जबकी X A की और अग्रिसर हो बराबर F of X की सीमा जबकी X A की और अग्रिसर हो प्लस G of X की सीमा जबकी X A की और अग्रिसर हो दो फलनों के अंतर की सीमा फलनों की सीमाओं का अंतर होती है F of X minus G of X की सीमा जबकी X A की ओर अग्रिसर हो बराबर F of X की सीमा जबकी X A की ओर अग्रिसर हो minus G of X की सीमा जब X A की ओर अग्रिसर हो दो फलनों के गुणन फल की सीमा फलनों की सीमाओं का गुणन फल होती है F of X गुणा G of X की सीमा जबकी X A की ओर अग्रिसर हो बराबर F of X की सीमा जबकि X A की ओर अग्रसर हो गुणा G of X की सीमा जबकि X A की ओर अग्रसर हो यदि G of X एक नियत फलन हो मान ले G of X बराबर P अतह है हम सीमा को इस प्रकार लिख सकते हैं P गुणा F of X की सीमा जबकि X A की ओर अग्रसर हो दो फलनों के भागफल भी फलनों की सीमाओं का भागफल होती है F of X बटे G of X की सीमा जबकी X A की ओर अग्रिसर हो बराबर F of X की सीमा जबकी X A की ओर अग्रिसर हो बटे G of X की सीमा जबकी X A की ओर अग्रिसर हो बहुपद और परिमे फलन की सीमाएं मानले की f of x एक बहुपद है इस प्रकार की यह प्राप्ट किया जा सकता है की f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो बराबर f of a कोई फलन एक परिमें फलन कहलाएगा यदि f of x बराबर g of x बटे h of x जहां g of x और h of x बहुपद है इस प्रकार की h of x 0 के बराबर न हो तो f of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो बराबर g of x बटे h of x की सीमा जबकि x a की ओर अग्रसर हो बराबर g of a बटे h of a यदि h of a बराबर 0 तो 2 स्थितियां हो सकती हैं यदि g of a 0 के बराबर नहीं है सीमा अस्थित्वहीन है यदि g of a बराबर 0 तो हम विधिद्वारा सीमा ग्यात कर सकते हैं मान ले g of x बराबर x माइनस a की घात के गुणा g1 of x जहां के g of x में x माइनस a की घातों का अधिक्तम है और h of x बराबर x माइनस a की घात l गुणा h1 of x क्यूंकि h of a बराबर 0 अब k l से अधिक हो तो f of x की सीमा जबकी x a की ओर अग्रसर हो बराबर g of x की सीमा जबकी x a की ओर अग्रसर हो बराबर x माइनस a की घात k गुणा g1 of x की सीमा जबकी x a की ओर अग्रसर हो बराबर x माइनस a की घात l गुणा h1 of x की सीमा जबकी x a की ओर अग्रसर हो बराबर x माइनस a की घात k की सीमा जबकी x a की ओर अग्रसर हो माइनस l गुणा g1 of x बटे h1 of x की सीमा जबकी x a की ओर अग्रसर हो बराबर 0 गुणा g1 of x बटे h1 of x बराबर 0 यदि k l से कम हो तो सीमा अ परिभाशित है परिमे दो, किसी धन पूर्णांक N के लिए X की घात N और A की घात N के मध्धे के अंतर की सीमा जबकि X A की ओर अग्रसर हो, बटे X और A के मध्धे का अंतर बराबर N गुणा A की घात N-1 उप्रोक्त प्रमे में व्यंजक सीमा के लिए सत्य है, तब भी जब N कोई परिमे संख्या हो और A पूर्णांक हो त्रिकोण मितिये फलनों की सीमा है प्रमे तीन मानले F और G एक ही डोमेन परिसर वाले दो वास्तविक मान के फलन है इस प्रकार की F of X G of X से कम या के बराबर है परिभाशा के डोमेन में सभी X के लिए इसी के लिए यदि दोनों F of X की सीमा जबकि X A की ओर अग्रसर हो और G of X की सीमा जब X A की ओर अग्रसर हो अस्तित्व में हो तो F of X की सीमा जबकि X A की ओर अग्रसर हो G of X की सीमा जबकि X A की ओर अग्रसर हो से कम या के बराबर है प्रमेश चार सैंडविच प्रमेश मानले F, G और H एक ही डोमेन वाले दो वास्तविक मान के फलन है इस प्रकार की f of x g of x से कम या के बराबर है, जो h of x से कम या के बराबर है, परिभाशा के डोमेन में सभी x के लिए, इसी के लिए यदि दोनो f of x की सीमा जबकी x a की ओर अग्रसर हो, बराबर i बराबर h of x की सीमा जबकी x a की ओर अग्रसर हो, तो g of x की सीमा जबकी x a की ओर प्रमेय पांच, दो महत्व पूर्ण परिणाम है, sin x बटे की सीमा 1 है, जबकि x 0 की और अग्रसर होता है, 1- cos x बटे की सीमा 0 है, जबकि x 0 की और अग्रसर होता है, उदहरण, ज्याद करें, x square minus 3x बटे x-2 की सीमा, जबकि x 2 की और अग्रसर होता है, हल, दिया है, x square minus 3x बटे x-2 की सीमा, जबकि x 2 की और अग्रसर होता है, x square minus 3x बटे x-2 को पुनहा लिखने पर, बराबर x minus 1 गुणा x-2 बटे x-2, बराबर x-1, अते है, x square minus 3x बटे x-2 की सीमा, जबकि x 2 की और अग्रसर होता है, बराबर x-1 की सीमा, जबकि x 2 की और अग्रसर होता है, बराबर 1, उदहरण, ग्याद करें, sin 3x बटे 6x की सीमा, जबकि x 0 की और अग्रसर होता है, हल, इस तथे का प्रयोग करने पर की sin alpha बटे alpha की सीमा, 1 है, जबकि alpha 0 की और अग्रसर होता है, पुनहें लिखने पर sin 3x बटे 6x को इस प्रकार लिखा जा सकता है, 1 बटे 2 गुणा sin 3x बटे 3x, तब sin 3x बटे 3x की सीमा 1 है, जबकि x 0 की और अग्रसर होता है, हम निशकर्ष निकालते हैं कि sin 3x बटे 6x की सीमा, 1 बटे 2 है, जबकि x 0 की और अग्रसर होता है, जबकि x 0 की और अग्रसर होता है, हल, दिया है, 1-cos x गुणा 1 plus cos x plus cos square x बटे 1-cos square x की सीमा, जबकि x 0 की और अग्रसर होता है, बराबर, 1-cos x गुणा 1 plus cos x plus cos square x बटे 1-cos x गुणा 1 plus cos x की सीमा, जबकि x 0 की और अग्रसर होता है, 1 plus cos x plus cos square x बटे 1-cos x की सीमा, जबकि x 0 की और अग्रसर होता है, क्यूंकि x 0 की और बढ़ता है, इसलिए x 0 के बराबर नहीं है, इसलिए cos x 1 के बराबर नहीं है, और cos x minus 1 0 के बराबर नहीं है, हमें प्राप्थ होता है, 1 plus cos 0 plus cos square 0 बटे 1 plus cos 0, 1 plus 1 plus 1 बटे 1 plus 1, और हम प्राप्थ करते हैं, 3 बटे 2, अवकलज, अवकलज का आश्य पूरी तरह से परिवर्तन से है, अवकलज प्रदर्शित करते हैं कि कोई चीज कितनी तेजी से बदल रही है, जिसे किसी बिंदू पर परिवर्तन की दर कहते हैं, आईए एक उदाहरण पर ध्यान दे, फलन x square, f of x बराबर x square, यहां कुछ मान है, x बराबर 0 के लिए f of x का मान 0 है, x बराबर 0.5 के लिए f of x का मान 0.25 है, x बराबर 1 के लिए f of x का मान 1 है, x बराबर 1.5 के लिए f of x का मान 2.25 है, x बराबर 2 के लिए f of x का मान 4 है, x बराबर 2.5 के लिए f of x का मान 6.25 है, नीचे आलेखी निरूपन दिया गया है, जैसे जैसे x बढ़ता है, f of x बढ़ता है लेकिन कितनी तेजी से? क्या हम किसी बिंदू पर ढाल या परिवर्तन की दर ग्यात कर सकते हैं? उत्तर है हाँ अवकलजों से हम ग्यात कर सकते हैं अवकलज से किसी बिंदू पर वक्र की ढाल प्राप्त होती है परिभाशा 1 मानले की F एक वास्तविक मानवाला फलन है और A इसकी परिभाशा के डोमेन में कोई एक बिंदु है A पर F के अवकलज को इस प्रकार परिभाशित किया जाता है F of A प्लस H और F of A बटे H के मध्य अंतर की सीमा जबकि H 0 की ओर अग्रेसर होता है दिया है कि सीमा अस्तित्व में है A पर X के अवकलज को F डाश ओफ A से निरूपित करते हैं F डाश ओफ A, A पर X के सापेक्ष F ओफ X में परिवर्तन को प्रदर्शित करता है नीचे आलेख ये निरूपन दिया गया है परिभाशा दो फलन F of X प्लस H और F of X बटे H के मध्य अंतर की सीमा जबकि H 0 की ओर अग्रेसर होता है जहां भी सीमा अस्तित्व में होती है उसे X पर F के अवकलज के रूप में परिभाशित किया जाता है जिसे F of X द्वारा निरूपित किया जाता है अवकलज की यह परिभाशा अवकलज का प्रथम सिध्धान्त भी कहलाती है कभी-कभी F dash of X को निम्न से भी निरूपित करते हैं D बटे DX of F of X मानले Y बराबर F of X तब D बटे DX of Y या capital D of F of X X पर F का अवकलज बराबर A को निरूपित किया जाता है X बराबर A पर D बटे DX of F of X उदहरण फलन F of X बराबर 3X स्क्वेर प्लस 9X मानले Y बराबर A at X बराबर 5 का अवकलज ग्याद करें हल F dash of 5 बराबर F of 5 प्लस H मानले Y बराबर F of 5 बटे H की सीमा जबकि H 0 की ओर अग्रिसर होता है 3 गुणा 5 प्लस H होल स्क्वेर प्लस 9 गुणा 5 प्लस H मानले Y बराबर 12 बटे H की सीमा जबकि H 0 की ओर अग्रिसर होता है 3 गुणा 25 प्लस H स्क्वेर प्लस 10 H प्लस 45 प्लस 9 H मानले Y बराबर F of 5 बराबर F of 6 प्लस 45 प्लस 9 H मानले Y बराबर F of 5 बराबर F of 5 बटे Y की सीमा जबकि H 0 की ओर अग्रिसर होता है बराबर 75 प्लस 3H स्क्वेर प्लस 30H प्लस 45 प्लस 9H माइनस 12 माइनस 120 माइनस 12 बटे H की सीमा जबकी H 0 की ओर अग्रिसर होता है बराबर 3H स्क्वेर प्लस 49H प्लस 108 माइनस 108 बटे H की सीमा जबकी H 0 की ओर अग्रिसर होता है बराबर 3H² प्लस 49H बटे H की सीमा जबकि H 0 की ओर अग्रिसर होता है बराबर 3H प्लस 49 की सीमा जबकि H 0 की ओर अग्रिसर होता है बराबर 3 गुणा 0 प्लस 49 बराबर 49 फलन f of x बराबर 1 बटे x square का अवकलज गयाद करें हल, हमारे पास है f of x प्लस h और f of x बटे h के मध्य अंतर की सीमा जबकि h 0 की और अग्रसर होता है बराबर 1 by x प्लस h whole square minus 1 by x square बटे h की सीमा जबकि h 0 की और अग्रसर होता है बराबर एक बटे h गुणा x square minus x plus h whole square बटे x square गुणा x plus h whole square की सीमा जबकी h 0 की ओर अग्रसर होता है बराबर एक बटे h गुणा x square minus x square minus h square minus 2xh by x square गुणा x plus h whole square की सीमा जबकी h 0 की ओर अग्रसर होता है बराबर एक बटे h गुणा h गुणा minus h minus 2x by x square गुणा x plus h whole square की सीमा जबकी h 0 की ओर अग्रसर होता है बराबर माइनस h minus 2x बटे x square गुणा x plus h whole square की सीमा जबकी h 0 की ओर अग्रसर होता है बराबर माइनस शून्य माइनस दो एकस बटे एकस स्क्वेर गुणा एकस प्लस शून्य होल स्क्वेर बराबर माइनस दो बटे एकस घन अवकलज फलनों के अवकलज का बीजगनित प्रमे 5 मान ले f और g दो फलन है इस प्रकार की उनके अवकलज उभै निष्ट डोमेन में परिभाशित हैं तब उनके योगफल का अवकलज है f और g और x के योगफल का d बटे dx बराबर f और x का d बटे dx प्लस g और x का d बटे dx उनके अंतर का अवकलज f और g और g और x के अंतर का d बटे dx बराबर f और x का d बटे dx माइनस g और x का d बटे dx उनके गुड़न फल का अवकलज है f और x गुणा g और x का d बटे dx बराबर g और x गुणा f और x का d बटे dx प्लस f और x गुणा g और x का d बटे dx दो फलनों के भाग-फल का अवकलज है f of x बटे g of x का d बटे dx बराबर g of x गुणा f of x का d बटे dx माइनस f of x गुणा g of x का d बटे dx बटे g of x का वर्ग प्रमे यदि f of x बराबर x की घात n तब f dash x बराबर n गुणा x की घात n-1 जहां n कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है बहुपदों और त्रिकोण मीतिय फलनों का अवकलज मानले f of x एक बहुपद जहां a i s सभी वास्तविक संख्या हैं और a n 0 के बराबर नहीं है तब फलन का अवकलज है f of x का d बाई dx है त्रिकोण मीतिय फलनों का अवकलज x का अवकलन बराबर माइनस कॉसेक स्क्वेर x उदाहरण अवकलन कीजिए y बराबर 8x की घात तेज प्लस 5x की घात बारा माइनस 8x हल नीचे दी गई प्रमे लगाने पर यदि f of x बराबर x की घात n तब f dash x बराबर nx की घात n-1 जहां n कोई वास्थविक संख्या है हमें प्राप्त होता है y बराबर 8x गुणा 23x की घात 23-1 प्लस 5 गुणा 12x की घात 12-1-8 y बराबर 184x की घात 22 प्लस 60x की घात 11-8 अव कलं कीजिए y बराबर x की घात 4 प्लस 7x-1 गुणा 5x प्लस 2 हल अव कलं के गुणन नियम का उप्योग करने पर हमें प्राप्त होता है y बराबर x की घात 4 प्लस 7x-1 गुणा 5x प्लस 2 का अव कलं प्लस x की घात 4 प्लस 7x-1 का अव कलं गुणा 5x प्लस 2 y बराबर x की घात 4 प्लस 7x-1 गुणा 5 प्लस 4x की घात 3 प्लस 7 गुणा 5x प्लस 2 y' बराबर 5x की घाद 4 प्लस 35x-5 प्लस 20x की घाद 4 प्लस 35x प्लस 8x की घाद 3 प्लस 14 y' बराबर 25x की घाद 4 प्लस 8x की घाद 3 प्लस 70x प्लस 9 अव कलन कीजिए y बराबर 15x square प्लस 13x प्लस 18 बटा 16x square माइनस 3x प्लस 8 हल दिया है y बराबर 15x square प्लस 13x प्लस 18 बटे 16x square माइनस 3x प्लस 8 अव कलन के भागफल नियम का प्रयोग करने पर हमारे पास है y बराबर 15x square प्लस 13x प्लस 18 गुणा 16x square माइनस 3x प्लस 8 का अव कलन माइनस 15x square माइनस 13x प्लस 18 गुणा 16x square माइनस 3x प्लस 8 बटे 16x square माइनस 3x प्लस 8 का अव कलन पूरे का वर्ग y बराबर 30x प्लस 13 गुणा 16x square माइनस 3x प्लस 8 माइनस 15x square प्लस 13x प्लस 18 गुणा 32x माइनस 3 बटे 16x square माइनस 3x प्लस 8 पूरे का वर्ग y बराबर 48x की घात 3 माइनस 90x square प्लस 24x प्लस 208x square माइनस 49x प्लस 104 माइनस 48x की घात 3 प्लस 416x square प्लस 576x माइनस 45x square माइनस 49x माइनस 54 बटे 16x square माइनस 3x प्लस 8 पूरे का वर्ग y बराबर 48x की घात 3 माइनस 90x square प्लस 24x प्लस 208x square माइनस 49x प्लस 104 माइनस 48x की घात 3 माइनस 416x square माइनस 576x प्लस 45x square प्लस 49x प्लस 54 बटे 16x square माइनस 3x प्लस 8 पूरे का वर्ग y बराबर माइनस 253x square माइनस 336x प्लस 158 बटे 16x square माइनस 3x प्लस 8 पूरे का वर्ग y बराबर माइनस 253x square माइनस 336x प्लस 158 बटे 16x square माइनस 3x प्लस 8 पूरे का वर्ग क्या आप जानते हैं आज कल dy by dx के जिस संकेतन का प्रयोग हम करते हैं उसे Godfright William Leibnitz ने दिया था आधुनिक समय में हम जिस calculus का प्रयोग करते हैं उसे Sir Isaac Newton ने विकसित किया सारांच आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं सीमा का अर्थ होता है अग्रसर होना एक बाएपक्ष की सीमा होती है और एक दाएपक्ष की सीमा होती है यह संभव है कि वे संपाती हो दो फलनों के योगफल की सीमा फलनों की सीमाओ का योगफल होती है एफ आफ एक्स प्लस जी आफ एक्स की सीमा जबकी एक्स ए की ओर अग्रसर हो बराबर एफ आफ एक्स की सीमा जबकी एक्स ए की ओर अग्रसर हो प्लस G of X की सीमा जबकि X A की और अग्रसर हो दो फलनों के अंतर की सीमा फलनों की सीमाओं का अंतर होती है F of X minus G of X की सीमा जबकि X A की और अग्रसर हो बराबर F of X की सीमा जबकि X A की और अग्रसर हो minus G of X की सीमा जबकि X A की और अग्रसर हो दो फलनों के गुणन फल की सीमा फलनों की सीमाओं का गुणन फल होती है F of X गुणा G of X की सीमा जबकि X A की ओर अग्रसर हो बराबर F of X की सीमा जबकि X A की ओर अग्रसर हो गुणा G of X की सीमा जबकि X A की ओर अग्रसर हो दो फलनों के भागफल की सीमा फलनों की सीमाओं का भागफल होती है F of X बटे G of X की सीमा जबकि X A की ओर अग्रसर हो बराबर F of X की सीमा जबकि X A की ओर अग्रसर हो बटे G of X की सीमा जबकि X A की ओर अग्रसर हो किसी धन पूर्णांग N के लिए X की घात N और A की घात N के मध्धे के अंतर की सीमा जबकि X A की और अग्रिसर हो बटे X और A के मध्धे का अंतर बराबर N गुणा A की घात N-1 अवकलज का प्रधम सिधान्त है F of X प्लस H और F of X बटे H के मध्धे अंतर की सीमा जबकि H शूने की और अग्रिसर होता है दो फलनों के योगफल का अवकलज है F of X और G of X के योगफल का D बटे DX बराबर F of X का D बटे DX प्लस G of X का D बटे DX दो फलनों के अंतर का अवकलज है F of X और G of X के अंतर का D बटे DX बराबर F of X का D बटे DX माइनस G of X का D बटे DX दो फलनों के योगफल का अवकलज है F of X और G of X का D बटे DX माइनस G of X और F of X का D बटे DX प्लस F of X गुणा G of X का D बटे DX दो फलन के भागफल का अवकलज है F of X बटे G of X का D बटे DX बराबर G of X गुणा F of X का D बटे DX माइनस F of X गुणा G of X का D बटे DX बटे G of X का वर्ग यदि F of X बराबर X की घात N तब F dash X बराबर N गुणा X की घात N-1 जहां N कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है प्रé बटें हो सकता है अङोग्रा मैज युणा स्ऑेटे बटे सकता है छर कि गितों सकते है ठीज थिदियो सकता है रहा हो प्लोग